बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला मुहम्मद रसूलुल्लाहि करीम। ये प्रॉब्लम डिफरेंशियल इक्वेशन के homogeneous linear differential equation with variable coefficient chapter से है। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन है ये, यानी टोटल डिफरेंशिएशन है, पार्शियल नहीं है। इसमें होमोजीनियस इसलिए है क्योंकि जितने ऑर्डर का डिफरेंशियल इक्वेशन है, जितने बार डिफ्रेंशिएट करें उतनी यहाँ पर x की पावर भी है। हम दो बार डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं तो x की पावर दो है, ऐसे यहाँ पर एक बार डिफ्रेंशिएशन है तो x की पावर जो है एक है। एक बार डिफ्रेंशिएशन करें तो x की पावर भी एक से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ऐसे ही डिफरेंशियल इक्वेशन में सबसे पहले तो हम d over D x जो ऑपरेटर है उसे कैपिटल डी से डिनोट करेंगे तो हमारा जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन है इस तरीके से आ जाएगा। और x square d square y minus x d y plus two two y is equal to x log x. अब यहाँ से वाई को राइट हैंड साइड में हम बाहर अगर ले लें तो x square d square minus x d plus two y is equal to x log इस पार पे आ जाएगा। और अगर ये इस तरीके से हो, जितनी डी की पावर हो उतनी एक्स की पावर हो, तो ऐसे में ये होमोजीनियस लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होता है, जैसे कि हम पहले भी जान चुके हैं। और इस तरीके की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें एक सब्सटीट्यूशन पुट करना होता है, तो उसी चीज़ को इसी को लिख देते हैं। Substituting x is equal to e to the power z, x equal to की पावर जेड पुट करेंगे तो लॉग लेने पर लॉग एक्स बराबर हो जाएगा, जेड पावर आगे जाएगी और लॉग ई की वैल्यू वन होती है तो जेड की वैल्यू लॉग एक्स हो जाएगी। तो ये हम राइट हैंड साइड में पुट करेंगे दोनों वैल्यू को, लेकिन ये जो होता है ऑपरेटर यानी जो हमारा डी एक्स डी जो होता है उसे डी डैश, और डी डैश का मतलब जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल अब जेड बन चुका है एक्स की जगह पर, तो डी डैश ही आ जाएगा। ऐसे ही एक्स स्क्वायर डी स्क्वायर की जगह पर आया था d dash d dash minus one, यहाँ पर डी डैश का मतलब डी ओवर डी जेड है। तो अब जो इक्वेशन वन है इसको हम इस तरीके से चेंज कर देंगे, इसकी जगह पर लिख देंगे d dash d dash minus one minus d dash plus का टू, और वाई तो हमने राइट हैंड साइड में कॉमन ले रखा है, और राइट हैंड इक्वेशन इक्वल के साइन के राइट हैंड साइड में जो है वो एक्स की जगह पर हमें e to the power z put करना है और लॉग एक्स की यहाँ पर जेड पुट करना है। इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, डी डैश के अंदर दोनों टर्म्स में मल्टीप्लाई हुआ, डी डैश स्क्वायर माइनस का डी डैश माइनस का डी डैश प्लस का टू, और y is equal to e to the power z into z, ये टू टाइम्स हो जाएंगे।
D dash square minus two times d dash plus का टू और y is equal to e to the power z into z। ये अब हो गया linear differential equation with constant coefficient हो गया, वेरिएबल कॉफिशिएंट कॉफिशिएंट ख़त्म हो चुके हैं। तो इस तरीके की प्रॉब्लम को हम complementary function plus particular integral को फाइंड करते हुए दोनों ऐड करके y की value in terms of z find कर लेंगे। फिर z की वैल्यू को x की फार्म में जो गिवन थी वो यहाँ पर पुट कर देंगे, क्योंकि गिवन इक्वेशन तो में x की फार्म में हमने z में इंडिपेंडेंट वेरिएबल में कन्वर्ट कर दिया ताकि ये linear differential equation with constant coefficient की फार्म में आ जाए। इस तरीके की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन फाइंड करेंगे और कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन के लिए इट्स एक्सिलरी इक्वेशन फाइंड करना होगा। इट्स एक्सिलरी यानी हेल्पिंग इक्वेशन हम यहाँ पर लिखेंगे, जो कि y का जो कॉफिशिएंट होता है d dash का फंक्शन है, तो d dash की जगह पर m put करके फाइंड किया जाता है। एम स्क्वायर माइनस का टू एम प्लस का two is equal to zero और ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। इसको सॉल्व करने के लिए क्वाड्रेटिक फार्मूले का यूज़ करेंगे। क्वाड्रेटिक फार्मूला हम लोग बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, ए एक्स स्क्वायर प्लस का b x plus c is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू इस फार्मूले से फाइंड करते हैं, minus b plus minus under root b square minus का four a c upon two a. ये उमर खयाम का फार्मूला और श्रीधराचार्य का फार्मूला भी कहलाता है। तो m की वैल्यू इस फार्मूले से ये पुट करेंगे तो m is equal to minus b, b की जगह पर हमारा यहाँ पर माइनस का टू है तो माइनस का two plus minus under root b square यानी minus two square minus four a c, c की जगह पर हम देख रहे हैं कि टू है और इसमें ए की जगह पर कुछ नहीं लिखा था तो वन होगा, अपान टू ए, ए की जगह पर वन। तो m is equal to ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू प्लस माइनस माइनस का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर फोर माइनस ये हो जाएगा फोर टू जा एट अपान में टू और इनका डिफरेंस बचेगा माइनस का फोर और माइनस फोर को हम लोग देख सकते हैं minus one into four, four जो होगा वो टू के फार्म में स्क्वायर रूट से बाहर आ जाएगा और स्क्वायर रूट माइनस वन की वैल्यू को हम लोग आयोटा यानी आई से लिखते हैं। टू को न्यूमरेटर में से कॉमन लेंगे तो one plus minus i upon two हो जाएगा, टू से टू को कैंसिल कर लेंगे तो m की वैल्यू हमें मिलेगी वन प्लस माइनस आई यानी कॉम्प्लेक्स नंबर की फार्म में और कंजुगेट एक दूसरे के कंजुगेट वैल्यू आई है यानी वन प्लस आई भी है और वन माइनस आई भी है। ऐसे में हम यहाँ पर इसका कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन इस तरीके से लिखते हैं कि जो रियल पार्ट होता है उसको ई की पावर में बाहर लिखेंगे, उसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो कि अब z हो चुका है, z से मल्टीप्लाई करेंगे, ब्रैकेट में लिखेंगे सी वन कॉस, इसमें आई का जो कॉफिशिएंट नहीं लिखा तो वन होगा, तो वन इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल का मल्टीप्लाई z का मल्टीप्लाई हो चुका है प्लस सी टू और साइन वन टाइम्स z। और देखिए ये इसको लिखने का एक ढंग और भी होता है तो उस मेथड से भी आंसर दिया होगा, तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मेथड अच्छा है लिखने का, तो इसी को रखते हैं हम। तो ई टू दी पावर यानी सिंपली लिखें कि power z c one cos z plus का c two sine z, last में जाके z की वैल्यू भी पुट कर देंगे क्योंकि z अपनी तरफ से हमारा माना हुआ है।
अब हम पर्टिकुलर इंटीग्रल की बात कर लेते हैं। पर्टिकुलर इंटीग्रल होता है वन अपान जो भी यहाँ पर y का कोएफिशिएंट डी डी डैश का फंक्शन है, इसको वन अपान में करके लिख देंगे, यानी डी डैश स्क्वायर माइनस का to D dash plus two. और राइट हैंड साइड में जो है, जो भी इक्वेशन के राइट हैंड साइड में अब बन चुका है z की फॉर्म में e to the power z into z, ये ऑपरेटर इस पर ऑपरेट होगा तो और हमें पर्टिकुलर इंटीग्रल की वैल्यू हम लोग फाइंड कर लेंगे। जब ई की पावर के साथ, यानी जैसे कि हम लोग जानते हैं कि one upon F D operator हो, e to the power a x हो, अगर एक्स की फार्म एक्स इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और यहाँ पर एक्स कोई फंक्शन हो और ये डी का मतलब आपको मालूम ही है, तो ऐसे केस में ये फार्मूला होता है ई की पावर ए एक्स और यहाँ पर जहाँ पर भी डी मिलेगा वहाँ पर डी प्लस जो एक्स ई की पावर में एक्स को कोएफिशिएंट है उसको डी के साथ ऐड कर देंगे, सिर्फ वी पर ही ऑपरेटर ये ऑपरेट होगा। तो इसी फार्मूले का जो एक्स के लिए है यानी डी बराबर डी ओवर डी एक्स के लिए है, उसको हम यहाँ पर डी डैश यानी डी ओवर डी जेड के लिए अप्लाई कर देंगे, तो पर्टिकुलर इंटीग्रल की वैल्यू हमको मिल जाएगी इक्वल टू, तो e to the power z को हम पहले लिखेंगे और जहाँ पर भी डी डैश नज़र आएगा वहाँ पर जेड को कोएफिशिएंट नहीं लिखा यानी वन लिख देंगे, यानी डी डैश प्लस वन कर देंगे। इसका स्क्वायर है तो होल अब स्क्वायर कर दिया जाएगा, टू से मल्टीप्लाई हो रहा है तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, डी डैश की यहाँ डी डैश प्लस का वन रख दी जाएगी, बाकी चीज़ें तो वैसी ही लिखी रहेंगी और सिर्फ ऑपरेटर होगा, ये यहाँ पर भी था, यहाँ अपना इसमें जेड है, जेड पर ऑपरेट होगा। तो e to the power z इसको सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा d square d dash square plus का वन, दोनों का इंटू का ट्वाइस यानी टू डी डैश हो जाएगा और इसमें टू से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का टू डी डैश माइनस का टू और ये प्लस का भी टू है, तो बहुत अच्छी सी बात है। लास्ट के दोनों टर्म देखें, चार टर्म कैंसिल हो जा रहे हैं, बहुत सिंपल सा हमारा ये बन जाएगा, यानी e to the power z में मल्टीप्लाई हो रहा one upon d dash square plus one जो कि ऑपरेट होगा जेड पर, और यहाँ पर इसमें पॉलिनोमियल है ये जेड में, तो इससे बाइनोमियल थ्योरम यहाँ पर अप्लाई करना होता है। तो वन को पहले लिखते हुए इसको न्यूमरेटर में ले जाएंगे, अभी पावर नहीं लिखी तो वन है, लेकिन न्यूमरेटर में ले जाएंगे तो माइनस वन हो जाएगी, ये पर्टिकुलर इंटीग्रल की वैल्यू आ जाएगी। E to the power z शुरू में लिखा था, जब न्यूमरेटर लिखें वन को पहले लिखें क्योंकि हमें यहाँ पर अप्लाई करना है binomial theorem, power minus one हो गई और ये जेड पर ऑपरेट होना है, यहाँ पर ऑपरेटर था हमारा डी डैश स्क्वायर, और यहाँ पर जो बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे तो हमें ज़्यादा टर्म की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जेड की सिर्फ वन पावर है, एक बार ही डिफ्रेंशिएशन इसका ज़ीरो हो जाएगा, ये तो यहाँ पर तो डी स्क्वायर दो बार है, तो ई की पावर जेड, हालांकि हम वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन बाइनोमियल थ्योरम से होता है one plus n x plus n n minus one upon factorial two x square plus and so on to infinity. लेकिन हम लोग जानते हैं कि जैसे कि अभी बताया कि डिफ्रेंसिएशन इसका एक बार ही ज़ीरो हो जाएगी, यहाँ तो इस डी वाला टर्म लिखेंगे तो दो पावर होगी, दो बार डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो होगा, तो इन दो टर्म को ही लिखना काफ़ी, हालांकि एक टर्म इफेक्टिव रहेगा।
बाकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो हम ये इस फार्मूले का यूज़ करेंगे, सिर्फ दो टर्म ही लिखेंगे जो कि मैं काम के हैं। तो वन प्लस एन, एन की वैल्यू माइनस वन है, एक्स का मतलब ये डी डैश स्क्वायर है, प्लस एन वन आते रहेंगे, ये टर्म ही ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि जब ये ऑपरेटर जेड पर ऑपरेट होगा तो जेड सबके साथ में आ जाएगा। पर्टिकुलर इंटीग्रल की वैल्यू यानी चल रही है, ई की पावर जेड हमारा ये है और मल्टीप्लाई जब जेड वन में से मल्टीप्लाई होगा जेड हो जाएगा, ये प्लस माइनस के इंटू माइनस हो जाएगा, डी डैश स्क्वायर ऑपरेटर जो है जेड पर ऑपरेट होगा और बाकी के टर्म ऐसे आते रहेंगे, लेकिन सबसे कम पावर वाला जो डी डैश है वो यहीं पर है। और उससे अगर हम इसका मतलब होता है कि दो बार हम जेड के रिस्पेक्ट में जेड को डिफ्रेंशिएशन करें, आपको मालूम है जेड का जेड के रिस्पेक्ट में एक बार डिफ्रेंशिएशन कांस्टेंट वन आ जाएगा, वन, वन का डिफ्रेंशिएशन दोबारा से करेंगे तो वो ज़ीरो हो जाएगा। इस तरीके से हमारा सिर्फ देख रहे हैं कि यही टर्म बचेगा, ये टर्म और बाकी सारे टर्म ज़ीरो हो जाएंगे क्योंकि डी डैश की हायर पावर होंगी वहाँ पर। तो जेड मिलेगा और e to the power z होगा। जेड की जो वैल्यू है वो हम लोगों ने लॉग एक्स जैसे लिखा था वैसे लिखा रहने दें, यानी ई की पावर जेड था और जेड, तो ई की पावर जेड को तो हम लोगों ने लिया था एक्स और एक्स का मतलब जेड का मतलब लॉग एक्स था। पीछे हमारे पास ये वैल्यू होंगी, ई की पावर जेड का मतलब एक्स और जेड का मतलब है लॉग एक्स की वैल्यू हमारे पीछे जो थी वो लिख ली है। ये वैल्यू जो चल रही है इक्वल किसके इक्वल चल रही है, ये पर्टिकुलर इंटीग्रल के इक्वल चल रही है। तो इस तरीके से हम y की वैल्यू लिख सकते हैं, यानी हम यहाँ पर सोल्यूशन लिख सकते हैं, जनरल सोल्यूशन लिख सकते हैं जो कि complementary function plus particular integral को ऐड करके मिलेगा। ध्यान रहे अभी आंसर नहीं आएगा क्योंकि ये हमने अपनी तरफ से जो माना है उसकी फार्म में ये अभी कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन अभी इसे रहने दें क्योंकि अभी हमने कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन को चेंज नहीं किया है जेड में, पर्टिकुलर इंटीग्रल को भी रहने दें, अभी जो है वही रहने दें, बाद में इकट्ठा एक साथ चेंज कर लेंगे। तो कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन की वैल्यू हमने फाइंड की थी कि power z c one cos z plus का सी टू साइन जेड, और पर्टिकुलर इंटीग्रल की वैल्यू पर्टिकुलर इंटीग्रल की वैल्यू अभी ऊपर ही हमारी लिखी हुई है, ये e to the power z into z. अब एक साथ जेड की वैल्यू और ई टू the power Z की वैल्यू को पुट करेंगे तो ये हमारे जो गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन उसका जनरल सॉल्यूशन आ जाएगा। ई की पावर जेड को हम लोगों ने लिखा है एक्स और सी वन कॉस जेड की जगह पर लॉग एक्स हो गया है, प्लस का c two sine log log x हो जाएगा, प्लस ऐसे ही प्लस का साइन लगा देंगे और से ई की पावर जेड के यहाँ पर एक्स और एक्स यहाँ पर लॉग को जेड के यहाँ पर लॉग एक्स पुट कर दिया है। इस तरीके से ये सोल्यूशन इसका आ चुका है, हमें मिल चुका है। अगर हम चाहें तो इसका आंसर जो है यानी जो कॉम्प्लीमेंट्री पार्ट है, जैसे कि हमने शुरू में बोला था, इसका आंसर जो है लिखने का ढंग भी और भी कुछ हो सकता है, तो उस तरीके से भी हम इसको यहाँ पर लिख के लिख सकते हैं।
तो इस बार में हम लिख देते हैं, हालांकि ये हमारा आंसर आ चुका है कंप्लीट। तो y is equal to x, यहाँ पर इसको जब कंबाइन करके लिखा जाएगा तो सी वन पहले आएगा और फिर cos of log x plus का सी टू, ऐसे करके भी लिख सकते हैं। बाकी तो ये particular integral x log x ऐसे लिख दिया जाएगा। तो आंसर इस बार में भी दिया जा सकता है, इस बार में दिया जा सकता है, बस इस बार में रखें आप। Thank you very much indeed for listening me. व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।